Welcome to English Baba channel. और अगर तुम क्लास टेंथ में हो या ट्वेल्थ में हो तो तुम्हारे लिए ज़बरदस्त खबर है, क्योंकि सीबीएसई ने जो सैंपल पेपर रिलीज़ किए हैं जिस बेस पे एमसीक्यू टेस्ट आएंगे उसी से रिलेटेड टेस्ट पेपर तुम्हारे लिए आ गया है। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मेरे भाई जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। तो यार देखो, ये जो टेस्ट है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, कोई पैसा नहीं रहेगा, ठीक है। इस टेस्ट को टेंथ और ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट्स दे सकते हैं। अगर कोई नाइन्थ वाला बच्चा या इलेवेंथ वाला भी अगर इसे देना चाहता है तो वो अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड करने के बाद अपनी वहाँ पे क्लास टेंथ भरे या ट्वेल्थ भरे, ठीक है, अगर आप चाहते हो। इसमें मैथ्स और साइंस के क्वेश्चन आने वाले हैं। 90 मिनट का टेस्ट होगा, सैटरडे और संडे को होगा, शाम को पाँच बजे। अब आपको क्या-क्या मिलने वाला है यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ क्या-क्या मिलने का। CBSE aligned with latest CBSE guidelines वाला पेपर होगा आपका। आप पता कर सकते हो कि आपकी ऑल ओवर इंडिया में रैंक क्या चल रही है, ठीक है। आपको वीडियो सॉल्यूशन मिलेगा इंडिया के टॉप एजुकेटर से, डिटेल्ड परफॉर्मेंस रिपोर्ट मिलेगी आपकी कि आपने कौन सा क्वेश्चन सही किया था, कौन सा क्वेश्चन गलत किया था, यानी कि पेपर देने से पहले ही पहले ही ये आपको पता चल जाएगा, ठीक है। और जो भी टॉपर्स रहेंगे उन्हें अनअकैडमी फीचर करेगा अपने सोशल मीडिया हैंडल पे। अब तुम कहोगे सर ये बताओ ये टेस्ट देना कैसे है, तो इस टेस्ट को देने के लिए सबसे पहले आपको डाउनलोड करना है अनअकैडमी लर्निंग ऐप, ठीक है, प्ले स्टोर से, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। वहाँ पे आपका नाम, क्लास, फ़ोन नंबर और ईमेल एड्रेस डाल देना। अगर कोई नाइन्थ या इलेवेंथ वाला बच्चा इस टेस्ट को देना चाहता है तो अपनी क्लास डालना, या तो टेंथ या ट्वेल्थ, ठीक है। और उसके बाद जब आप ये काम कर लोगे, अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लिया, ठीक है, नाम, क्लास, फ़ोन नंबर और ईमेल एड्रेस आपने डाल दिया। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दिया हुआ है, उस लिंक पे जैसे ही आप क्लिक करोगे, ठीक है, वो आपसे आपकी क्लास पूछेगा। तो टेंथ ट्वेल्थ वाला जो ऑप्शन आएगा वहाँ पे एनरोल का ऑप्शन आएगा, ठीक है, और वो आपको मांगेगा यहाँ पे एक अनलॉक कोड मांगेगा, तो वहाँ पे कोड डाल देना लखन जीरो टू और आपका एनरोल्ड हो जाएगा। जिन लोगों का एनरोल्ड हो जाए वो कमेंट सेक्शन में बता देना सर मेरा एनरोल हो गया है। अब कुछ बच्चे गलती क्या करते हैं कि वो भूल जाते हैं कि मेरा टेस्ट किस दिन है। देखो ये जो टेस्ट है तुम्हारा ग्यारह तारीख को है और बारह तारीख को है शाम को पाँच बजे। तो पहला जो टेस्ट होने वाला है ये हर सैटरडे और संडे को होगा। क्लियर है? सारी बातें मैंने आपको बता दी हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जल्दी से जाओ और ज्वाइन कर लो, ठीक है। और कमेंट सेक्शन में मुझे बता देना अगर कोई प्रॉब्लम आए तो। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।